Manoj Kumar को हिंदी सिनेमा के भारत कुमार के तौर पर जाना जाता है। मनोज ने देशभक्ति की भावनाओं से जुड़ी कई फिल्मों में काम किया। मनोज कुमार एक एक्टर होने के साथ साथ एक लेखक भी रहे हैं। मनोज कुमार का पूरा नाम हरिकिशन गिरी गोस्वामी था। उनका जन्म चौबीस जुलाई उन्नीस सौ सैंतीस को हुआ था। दिल्ली विश्वविद्यालय के हिंदू कॉलेज से उन्होंने अपनी पढ़ाई की। इसके बाद उनके जहन में फिल्मों में काम करने के ख्याल ने दस्तक दी, मगर फिल्मों के प्रति उनकी रुचि दस साल की उम्र में ही आ गई थी। फिल्मों में काम करने को लेकर मनोज कुमार से जुड़ा एक रोचक किस्सा भी है। मनोज ने अपने मंगेतर शशि गोस्वामी से पूछकर फिल्मों में काम करना शुरू किया था। मनोज कुमार ने अपने संघर्ष की दास्तां भी सुनाई। उन्होंने बताया कि कैसे वो रिफ्यूजी कैंप में रहते थे और मुश्किलों से जीवन गुजारते थे। इस दौरान उन्होंने अपने छोटे भाई को बेहद कम उम्र में खो दिया था। मनोज कुमार ने अपना आपा खो दिया था और वे मारपीट करने लगे थे। इस दौरान उन्हें पुलिस के डंडे भी खाने पड़े थे। जब बात हद से आगे बढ़ गई तो उनके पिता ने उन्हें कसम दिलाई कि वे कभी भी मारपीट नहीं करेंगे। दरअसल Jab Manoj को एक फिल्म में लीड एक्टर के रूप में काम करने का ऑफर आया तो उन्होंने कहा कि अपनी मंगेतर की इजाजत के बिना वो फिल्मों में काम नहीं करेंगे। फिर उन्होंने शशि से इस बारे में बात की। जब शशि रजामंद हो गई तभी मनोज कुमार ने फिल्म में काम करने के लिए हाँ कहा। बाद में शशि से ही उन्होंने शादी भी कर ली। मनोज कुमार को अपने शानदार काम के लिए भारत सरकार द्वारा उन्हें साल उन्नीस सौ बयानवे में पद्मश्री से सम्मानित किया गया। साल दो हज़ार पंद्रह में उन्हें फिल्म में अपने योगदान के लिए दादा साहेब फाल्के अवार्ड से सम्मानित किया गया।